gardening से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें चैनल को और डेली नोटिफिकेशन के लिए क्लिक करें बेल आइकन पर।
दोस्तों, क्या आप बहुत सा पैसा कमाते हैं बट आपके पास टिकता नहीं है, या फिर आप जी तोड़ मेहनत करने के बाद भी पैसा नहीं कमा पाते हैं? तो एक मैं आपके लिए लेकर आया हूँ ऐसा प्लांट जो आप अगर अपने घर में लगाते हैं, इस पौधे को अगर अपने घर में आप शिफ्ट कर लेते हैं, इसकी एक जगह होती है, अगर आप उसको उस जगह पर रख देते हैं तो ये पैसे को चुंबक की तरह खींचता है। आपने ये वीडियो बहुत सारी देखी होंगी, लेकिन मैं आपको उनमें आपको ये नहीं बताया गया कि आपको कहाँ मिलेगा। आप नर्सरी पर लेने जाते हैं, आपको इस प्लांट के बदले कोई और प्लांट दे दिया जाता है। तो चलिए मैं आपको बताऊंगा कि ये प्लांट कहाँ मिलेगा और इसकी केयर कैसे करनी है, क्योंकि अगर आप ले आएंगे और आपका केयर नहीं हुई तो ये प्लांट आपके पास डेड हो जाएगा, जो फेंगशुई के हिसाब से गलत होगा। ये पौधा सर्वाइव करता है इंडोर और आउटडोर दोनों जगह। तो दोस्तों, अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं, आपने बहुत सी वीडियोस देख ली होंगी, इसके बारे में पता चल गया होगा कि crassula क्या चीज है, crassula कौन सा प्लांट है। दोस्तों, इसकी सबसे बड़ी जो पहचान होती है, इसके पत्ते होते हैं। इसके पत्ते काफी मोटे होते हैं, काफी मोटे पत्ते होते हैं और इनके पत्तों पर आपको जो पिंक कलर की लाइनिंग है वो आपको दिख जाएगी, रेड कलर की लाइनिंग इसके ऊपर होती है और काफी चमकदार इसके पत्ते होते हैं। तो दोस्तों, इसकी पहचान तो ये हो गई, लेकिन crassula दोस्तों बेसिकली है क्या? Crassula एक सक्यूलेंट फैमिली है जिसके अंदर बहुत से प्लांट आते हैं, जिसके अंदर एक ये जेड प्लांट होता है। आप इसका फर्क देख सकते हैं, इसके पत्ते काफी छोटे होते हैं जेड प्लांट के, लेकिन इसके पत्ते जेड से काफी बड़े होते हैं। ये इसकी पहचान है। और दोस्तों, आपको मिलेगा कहां पे? मैं आपको स्क्रीन पर एक Mr. Tanveer का नंबर शो कर रहा हूं, आप उनसे खरीद सकते हैं एक रीजनेबल प्राइस में। आप अगर crassula को नर्सरी से लेने जाते हैं तो वो आपसे कुछ भी मांग सकते हैं, कुछ भी, क्योंकि उनको भी पता चल गया है कि crassula की डिमांड बहुत ज्यादा है। जब तक लोगों को इसके बारे में पता नहीं था तो लोग इसको खरीद रहे थे आ, आ, कम पैसों में, आसानी से मिल जाता था, लेकिन इस टाइम ये नर्सरी पर अवेलेबल भी नहीं होगा। अगर कहीं से आ भी जाता है तो आ, उनके प्राइस जो होंगे वो काफी हाई होंगे, क्योंकि हाई डिमांड हाई प्राइस ये रूल है। तो ये जेड प्लांट है, जेड प्लांट तो हर घर में मिल जाएगा, लेकिन crassula जो है वो अभी ट्रेंड इसका चला है। तो फेंगशुई के हिसाब से कहा जाता है इसको फ्रेंडशिप प्लांट भी बोलते हैं, इसको money tree भी बोलते हैं, एशियन money tree, और दोस्तों इसको बोलते हैं एक Crassula ovata. ये crassula की फैमिली से है, Crassula ovata इसका नाम है। तो इसको तनवीर से आप इसका परचेज कर लीजिएगा, आपको सही रेट पर आपको मिल जाएगा, क्योंकि वो उनका बहुत ही अच्छा काम है, बिजनेस है कैक्टस सक्यूलेंट का। तो पहले कैक्टस सक्यूलेंट में आपने उसकी वीडियो में देखा होगा जो मैंने बनाई थी, लेकिन अब crassula भी आप लेना चाहते हैं तो ये क्योंकि सक्यूलेंट फैमिली से है तो उसके पास अवेलेबल है, आ, मंगवाया हुआ उन्होंने बहुत अच्छे मात्रा में। अब वो खरीद रहे हैं तो आप whatsapp पर उसे कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको वो दे देंगे। तो चलिए दोस्तों, इसकी केयर एंड टिप्स स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इसको सैंडी सोइल पसंद होती है, वेल ड्रेन सोइल पसंद होती है, जिसमें से कि ज्यादा देर तक पानी खड़ा ना रहे। अगर ये पानी खड़ा होगा, क्योंकि ये एक सक्यूलेंट फैमिली से है, तो इसके अंदर इसके पत्तों में इसकी जो स्टेम होती है, टहनियां होती हैं, वहां पर इसका पानी काफी जमा रहता है। अगर आप इसमें डेली वाटरिंग करते हैं तो ये प्लांट ज्यादा दिन तक सर्वाइव नहीं करेगा, इसके पत्ते लैगी हो जाएंगे, हेल्दी प्लांट आपका बिल्कुल नहीं रहेगा और ग्रोथ भी इसकी स्लो हो जाएगी और जल्दी ही ये डेड हो जाएगा। तो आपको करना क्या होगा, इसकी जब मिट्टी ड्राई हो जाए तब आपको इसमें पानी के देना है। पानी कम नहीं देना, पानी एक बार अच्छे से देना है ताकि इसका पानी नीचे से ड्रेन हो जाए। फिर आपको नेक्स्ट वाटरिंग तब करनी होगी जब इसकी सोइल ड्राई लगे, मतलब हर वाटरिंग के बीच में इसकी सोइल ड्राई होना बहुत जरूरी है। बात करते हैं अगर इसकी लाइट एंड लोकेशन की, तो इसको आप इंडोर और आउटडोर दोनों जगह ग्रो कर सकते हैं। इसको ये आ, कम रोशनी में भी सर्वाइव करता है, मतलब इंडोर भी सर्वाइव कर लेगा और आउटडोर भी सर्वाइव कर लेगा। लेकिन जो इसके रेड कलर के जो पत्ते होते हैं, जो लाइनिंग आती है, वो लाइनिंग धूप में आएगी। अगर इसको मॉर्निंग की दो चार घंटे की धूप इसको मिल जाती है तो इसके पत्तों के जो कलर होते हैं वो निकल कर आएंगे, जो देखने में बहुत खूबसूरत लगेंगे। तो दोस्तों इसकी आप इसको फेंगशुई के हिसाब से रखते हैं। जो आपका मेन गेट है, जहां से आप घर के अंदर एंट्री करते हैं, वहां पर आप इसको राइट साइड में रख दीजिए। इसकी जो परफेक्ट प्लेस है वो यही है कि गेट के राइट साइड होनी चाहिए। मतलब जब आप घर के अंदर आते हैं तो राइट साइड में ये प्लांट होना जरूरी है। तो अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसकी फर्टिलाइजर की। तो फर्टिलाइजर इसको कोई खास जरूरत रिक्वायरमेंट नहीं होती, फिर भी आप इसमें इसकी ग्रोथ को अच्छा करने के लिए आप इसमें फर्टिलाइजर दे सकते हैं। आप इसके अंदर डाल सकते हैं डीकम्पोज्ड गोबर की खाद, या फिर आप डाल सकते हैं लीफ कंपोस्ट, पत्तों की खाद जो आती है वो इसके लिए सबसे बेस्ट होती है। आप वो डाल सकते हैं एक दो महीने में एक बार, या तो आप जब आपको याद आए तभी डाल दीजिए, लेकिन जल्दी नहीं, कम से कम आपको महीने का गैप रखना है और ज्यादा से ज्यादा आप छह महीने में एक बार दे सकते हैं। तो ये बहुत ही इजीली ग्रो करता है। कोई इसकी एज की अगर बात करें तो इसकी एज कोई कम नहीं होती। मतलब अगर आपने एक बार लगा लिया और इसके अच्छे से केयर करते रहे तो जब तक आपकी ज़िंदगी चलेगी तब तक ये प्लांट चलता रहेगा, जल्दी से डेड नहीं होता। ये बढ़ता रहता है, फैलावदार पौधा है फैलता रहेगा साइडों में, ऊपर भी बढ़ेगा, साइडों में बढ़ेगा तो एक झाड़ी नुमा बन जाएगा। अगर आप इसकी टाइम टू टाइम प्रूनिंग और कर लेते हैं तो आप इसको एक अच्छी शेप भी दे सकते हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसकी वाटरिंग की बात भी हो गई, इसकी सॉइल की बात भी हो गई कि इसको वेल ड्रेन सॉइल पसंद है। वेल ड्रेन सॉइल बनाने के लिए मैं आपके साथ अगर बात करूँ तो आप सैंड ले सकते हैं 40 परसेंट फोर्टी परसेंट अपनी नॉर्मल गार्डन सॉइल और दोस्तों आप ले सकते हैं जो 20 परसेंट बचा है 20 परसेंट में आप कुछ जो लकड़ी का कोयला होता है बराबर मात्रा में लीजिएगा डीकम्पोज्ड गोबर की खाद और कोयला, वो आप अपनी मिट्टी में मिला दीजिए। मिलाने के बाद उसमें आप प्लांट को लगा दीजिए, फिर इसकी ग्रोथ देखिए कितनी फास्ट होती है। तो और दोस्तों अगर इसकी बात करें हम प्रोपगेशन की बात करते हैं तो प्रोपगेशन में या इसको आप कटिंग से इजीली ग्रो कर सकते हैं, लेकिन ये अगर आपके आस पड़ोस में लगा हुआ है तो आपको परचेज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जस्ट इसकी एक स्टेम काट कर ले आइए और लगा दीजिए। इसका कोई सीजन नहीं है कि आपको फरवरी में लगानी है या फिर आपको सितंबर में लगानी है या जुलाई में लगानी है। आप इसकी कटिंग कभी भी लगा सकते हैं। कटिंग लगाने के बाद आपको एक महीना इसको आ, किसी शेडेड एरिया में रखना होगा, डायरेक्ट सनलाइट में आप इसको नहीं रख सकते क्योंकि इसकी रूट्स नहीं होती। डायरेक्ट सनलाइट में रखोगे इसका जो पत्तों का मॉइस्चर है वो उड़ जाएगा और रूट्स नहीं बन पाएंगी। तो आप इसको कटिंग ले आइए और लगा लीजिए, कटिंग से भी इजीली ग्रो होता है। और अगर आपके पास पास ये कहीं पर नहीं है तो अगर आपको कोई कटिंग लेने नहीं दे रहा है तो आप प्लांट को परचेज कर सकते हैं Mr. Tanveer से। तो चलिए दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि ऐसे इंफॉर्मेशनल वीडियो मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूं। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक मुझे इजाजत दीजिए। जय हिंद, जय भारत।
Yeah.